गर्मियों में अक्सर खाना खाने को जी नहीं करता, कुछ चटपटा खाने का मन करता है तो चलिए आज बनाते हैं चटपटा स्पाइसी मज़ेदार, देखते ही मुंह में पानी आने वाला 10 मिनट वाला safed matar ki chat की रेसिपी। इसके लिए मैंने सफ़ेद मटर को रात को पानी में भिगोने के लिए रखा था। सुबह ये अच्छी तरीके से भीग चुके हैं। इसके अंदर का पानी मैंने ड्रेन आउट कर लिया है। इसे एक कुकर में डाल देंगे और मटर भीगने तक इसके अंदर पानी डाल देंगे और फिर डाल देंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक और फिर इसमें जाएगी एक आलू को मैंने उसके ऊपर का छिलका निकाल कर इस तरीके से रफली कट कर लिया है, ये इसके अंदर डाल देंगे। अगर आप आलू लाइक करते हो तो डालिए, वरना इसके बिना भी बना सकते हैं, लेकिन चाट में जब तक आलू नहीं पड़ता तब तक उसका स्वाद नहीं बढ़ता। हल्का सा पानी मुझे इसमें कम लगा, इसलिए मैंने फिर से इसमें पानी डाला। अब हम इसकी लीड लगा लेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे 3 से 4 सीटी आने तक हम पकाएंगे। इसे हल्का सा सॉफ्ट करना है। तो 3 से 4 सीटी हो चुकी है, अब देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारे मटर अच्छे तरीके से बॉईल हो गए हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, ना ज़्यादा मैशी जैसे हमें चाहिए बिल्कुल वैसे ये बॉईल हो गए हैं। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। इसके लिए मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखी है, इसमें डाल देंगे 3 टेबलस्पून ऑयल। ऑयल गर्म होते ही उसमें 1 चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरा अच्छी तरीके से फूलने के बाद इसमें डाल देंगे एक बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने फाइन चॉप कर लिया है, ये इसके अंदर डाल देंगे और प्याज को हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक हम इसे पका लेंगे। तो हमारी प्याज यहाँ पर हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो गई है। अब इसमें मैं डाल दूंगी 2 से 3 हरी मिर्च को मैंने बारीक कट कर लिया है, ये इसके अंदर डाल देंगे। 2 छोटे टोमेटो को कट कर कर इसके अंदर डाल देंगे और फिर डाल देंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। नमक हमें हल्का सा कम ही डालना है क्योंकि हमने जब मटर बॉईल करने के लिए डाले थे उसमें भी हमने नमक डाला था। अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और टोमेटो सॉफ्ट होने तक इसे पका लेंगे। फिर इसमें जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और फिर इसमें डाल देंगे कुछ मसाले, 1 बड़ा चम्मच भुना जीरा पाउडर, 1 चम्मच चाट मसाला। जब तक चाट की चीज़ों में चाट मसाला नहीं पड़ता उसका स्वाद नहीं आता। फिर डाल देंगे 1 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सभी मसालों को हम बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसके अंदर 1 से 2 चम्मच पानी डालकर भी इन सभी मसालों को बढ़िया से मिक्स कर सकते हैं। फिर इसमें अब हम डाल देंगे हमारे उबले हुए मटर और इसे लो फ्लेम पर बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे। बिना झंझट वाली 10 मिनट वाली रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। सभी मटर डालने के बाद इन सभी चीज़ों को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स हो गया है। मुझे इसमें हल्का सा पानी कम लगा इसलिए मैंने 2 टेबलस्पून पानी इसमें ऐड कर लिया है। इसे मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने देंगे।
तो इसमें बढ़िया से उबाल आ गया है। फिर इसके ऊपर डाल देंगे हम फ्रेश हरा धनिया और आधे नींबू का रस। तो रेडी है हमारी चटपटी मज़ेदार ऐसी safed matar ki chat. अब हम इसे असेंबल करेंगे। आप अपने तरीके से इसे असेंबल कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे हल्का सा ठंडा होने के बाद एक प्लेट में। तो मैं ये हल्का सा ठंडा हो गया है, इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसे असेंबल कर लूँगी। इसके ऊपर डाल देंगे फ्रेश हरा धनिया और फिर जाएगी इसके ऊपर आधे नींबू को कट कर कर उसका रस डाल दिया है। फिर डाल देंगे कट की हुई टोमेटो, कट की हुई प्याज, फिर जाएगा इसके ऊपर। अगर आपके पास पापड़ी हो तो आप पापड़ी डालिए, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल चिप्स थे तो मैंने चिप्स डाले हैं। एक हल्का सा क्रंच आ जाएगा। फिर इसमें डाल देंगे हरी चटनी और फिर जाएगी फेटी हुई दही और फिर डाल देंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। हरी चटनी और इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी मैंने आप लोग के साथ ऑलरेडी शेयर की है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फिर इसके ऊपर डाल देंगे बारीक वाली सेव। तो ये लीजिए, रेडी है हमारी चटपटी स्पाइसी और मज़ेदार ऐसी safed matar ki chat. आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.